तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं rajveer sagar और आप देख रहे हो मेरे youtube channel ARV brothers। आज मैं आपको बताऊंगा वीडियो के अंदर पिकअप को लेकर गाड़ी के बारे में बातें। मान लो आपकी गाड़ी में पिकअप नहीं आ रहा तो पिकअप को लेकर आप परेशान हो और दिल्ली में रहते नहीं हो, मेरी वर्कशॉप आ नहीं सकते, आप बाहर रहते हो, तो आपको क्या क्या चीज़ें चेक करानी है अपनी बाइक के अंदर, क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए चेक करने के लिए कि हाँ इनमें इन इन चीज़ों को चेक कर लूँगा, मेरी गाड़ी का पिकअप बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ये चीज़ें मैं सारी क्लियर कर दूंगा इस वीडियो में। अभी इसी वक्त अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो, चैनल पर पहली बार हो, तो यार चैनल को subscribe कर देना, क्योंकि अगर आप चैनल को subscribe कर लेते हो तो मैं आगे भी ऐसी वीडियो बनाता रहूंगा और आपको मिलती रहेंगी। अगर आप बाइक से शौकीन हो या बाइक से बहुत ज़्यादा लगाव रखते हो तो। और आज की डेट में बाइक के लगाव रखने वाला तो हर बंदा है यार दुनिया में, गली में, कोने में, घर में और हर जगह। ठीक है, फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम है नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों होता क्या है, जब हम गाड़ी में चलाते हैं, हम जब गाड़ी चलाते हैं तो हमें भारीपन महसूस होता है। हमारी गाड़ी का पिकअप बिल्कुल ठीक होता है पर हमें भारीपन महसूस होता है। अगर ऐसा हो रहा है तो आपको गाड़ी की बॉडी बैलेंस को चेक करना है। मैं आपको सारे के सारे कैटेगराइज में सब कुछ चीज़ें डिवाइड करूंगा, उसके बाद आपको बताऊंगा एक एक करके, ठीक है। हमारी गाड़ी में होता क्या है, हमारी गाड़ी में फ्रंट सस्पेंशन और रियर सस्पेंशन को सबसे पहले हमें चेक करना होता है। अगर हमारी गाड़ी में भारीपन हमें महसूस हो रहा है तो रियर सस्पेंशन में हमें व्हील को चेक करना होता है। अगर गाड़ी हमारी व्हील को बहुत ज़्यादा हैवी, मतलब बहुत लोड ले रहा है व्हील घूमने में, व्हील बहुत जाम चल रहा है, तो हमारी गाड़ी ऑटोमेटिक ओवर हीट करेगी और हमारी गाड़ी ऑटोमेटिक पिकअप को कम करेगी और पिकअप को लेकर दिक्कत आएगी, भारीपन आएगा गाड़ी में बहुत ज़्यादा। ओके, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आगे बात करते हैं फ्रंट सस्पेंशन की। फ्रंट सस्पेंशन जिनकी गाड़ी में डिस्क ब्रेक होती है, रियर में भी डिस्क ब्रेक होती है, ज़्यादातर जो दिक्कतें आती है वो आती है डिस्क ब्रेक की वजह से। आगे आगे मतलब आपकी गाड़ी में आगे की तरफ आगे डिस्क ब्रेक है और आपकी गाड़ी का आगे का पहिया जाम चल रहा है या प्लेट टेढ़ी है, तो आपकी गाड़ी में हंड्रेड परसेंट आपकी गाड़ी में पिकअप की प्रॉब्लम आएगी आएगी। कभी कभी तो क्या होता है, हमारी गाड़ी में क्लच प्लेटें बार बार फूकती हैं, जिस वजह से हमारी गाड़ी में जो व्हील जाम होता है उस व्हील को जाम होने की वजह से हमारी गाड़ी में क्लच प्लेट बार बार फूकती फूकती है। क्योंकि देखो दोस्तों, अगर गाड़ी फ्री पे एकदम नहीं चलेगी, एकदम फ्री फ्लो में नहीं चलेगी, सस्पेंशन काम प्रॉपर नहीं करेगा, तो आपकी गाड़ी में इंजन में फैक्ट पड़ेगा। मैं एग्जाम्पल देता हूँ, हमने इतना भी बहुत मतलब हमने खाना खाया और खाना जो है वो बेकार खाया, हमने खा लिया, हमारे को एकदम से कुछ नहीं होगा, पर थोड़ी देर बाद हमारे को परेशानी होने लग जाएगी, पेट में कभी खराबी होगी, लूज मोशन हो सकते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा बीमारियां लग सकती हैं, पथरी भी हो सकती है। तो ये सब चीज़ें होने की हमारी गाड़ी में, मतलब हमारे शरीर में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। फैक्ट बॉडी से होता है, इंजन को बाद में प्रभाव पड़ता है। आप गाड़ी आज गलत चलाओगे तो आपकी गाड़ी में परसों प्रभाव आएगा, एक हफ्ते बाद आएगा, दो हफ्ते बाद आएगा इंजन के अंदर, ठीक है। आप ये मत सोचना कि मैंने आज गाड़ी में गलत ऑयल डलवा लिया तो उसका मतलब मेरी गाड़ी एकदम ठीक चल रही है और मैंने एक गाड़ी को सही तरीके से ऑयल को निकलवा लिया था और डलवा लिया था सौ डेढ़ सौ चला के, तो ऐसा नहीं है। तो गाड़ी में एकदम से प्रभाव नहीं आता, धीरे धीरे आता है, धीरे धीरे करके लंबे रूट टाइम तक कि जो एक कैपेसिटी होती है इंजन की वो खत्म हो जाती है। अब बात करते हैं आपको क्या क्या चेक करना है अगर आप गाड़ी के मालिक हो या एक मैकेनिक हो, आपकी गाड़ी में पिकअप को लेकर बड़ी परेशानी आ रही है। मैं तीन चार गाड़ियों के वहाँ पे यहाँ पे मैं जिक्र करूंगा और एक बताऊंगा दायरा कि किस किस चीज़ों को आपको चेक करना ताकि पिकअप आपकी गाड़ी का बढ़ जाए। सबसे पहली चीज़ है हमारी, मैं पल्सर 220 सीसी की बात कर लेता हूँ। मैं तीनों चीज़ें तीन चार बाइकों को लूँगा, एफ आई गाड़ी भी लूँगा इसमें मैं और नॉर्मल बाइक भी लूँगा, ठीक है। तो पल्सर 220 सीसी कार्बोरेटर की बात कर लेता हूँ। मान के चलो आपकी गाड़ी, आपके पास 220 पल्सर है, पिकअप नहीं आ रहा उसमें, आपने क्लच प्लेटें डलवा ली हैं, आपकी आगे के पीछे के व्हील दोनों फ्री हैं, बिल्कुल ठीक है, आगे के और पीछे के व्हील बिल्कुल फ्री हैं, क्लच प्लेट आपने डलवा ली है, तो आप पिकअप से परेशान हो, क्या करोगे? पहली चीज़ आपको अपनी गाड़ी की वॉल क्लियरेंस चेक करनी है। वॉल क्लियरेंस होती है हमारी टैपिट की सेटिंग। टैपिट की सेटिंग आपको पता होगा, ये हमारे टैपिट होते हैं, ये अपाचे है, मैं एक बात बता रहा हूँ, टैपिट की सेटिंग चेक करनी है। वॉल क्लियरेंस, अगर आपकी गाड़ी में एग्जॉस्ट या इनलेट, आपकी गाड़ी में कोई सा भी एक वॉल टाइट है तो आपकी गाड़ी में पिकअप कभी भी सही नहीं हो सकता, सेट नहीं हो सकता, ट्यूनिंग प्रॉपर हो ही नहीं सकती, कितना भी कुछ कर लो, कोई भी कितने बड़े से बड़ा इंजीनियर आ जाए ना, तो भी अगर आपकी गाड़ी के वॉल टाइट है, टैपिट टाइट है, पिकअप नहीं ला सकता वो, ये चीज़ ध्यान रखना। ओके, दूसरी चीज़, अगर आपकी गाड़ी में कार्बोरेटर की प्रॉब्लम है, कार्बोरेटर की, जैसे मान लो ये वाला कार्बोरेटर, ठीक है, ये वाला कार्बोरेटर, कोई सा भी कार्बोरेटर किसी भी ले लो, ये सारे कार्बोरेटर, इनमें से कोई से भी, ये अलग अलग गाड़ी के कार्बोरेटर हैं। ओके, तो अगर आपकी गाड़ी के कार्बोरेटर में दिक्कत है तो आपकी गाड़ी में पिकअप नहीं आ सकता। दिक्कत कैसी मैं बता रहा हूँ, जरूरी नहीं है कार्बोरेटर सही होगा या जरूरी नहीं है कार्बोरेटर खराब होगा तो पिकअप को लेकर दिक्कत आएगी। किस किस चीज़ में दिक्कत होती है कार्बोरेटर में कि पिकअप पे प्रभाव पड़ता है। पहली चीज़, हमारी गाड़ी की स्लाइड, कार्बोरेटर की जो स्लाइड होती है, मैं आपको काफ़ी वीडियो में बता चुका हूँ कार्बोरेटर की स्लाइड का क्या काम होता है। अगर कार्बोरेटर की स्लाइड खराब होगी या कट गई होगी, घिस गई होगी, तो हमारी गाड़ी में ट्यूनिंग और गाड़ी में पिकअप ये दोनों सेट नहीं हो पाएंगे, यानी कि ट्यूनिंग प्रॉपर नहीं होगी तो पिकअप ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। ट्यूनिंग का मतलब होता है एवरेज को सेट करना, यानी सीओ लेवल की सेटिंग करना, एवरेज है ये पेट्रोल एयर का मिक्सचर प्रॉपर तरीके से बन के आपकी गाड़ी के कंबसन सिस्टम में जाए और आपकी गाड़ी में ब्लास्ट जो उसका प्योर प्रॉपर वैक्यूम निकले, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी स्टार्ट हो और हमारी गाड़ी में प्रॉपर फ्लो आए। ये होता है हमारा ट्यूनिंग का प्रभाव। पर अगर हमारी गाड़ी के कार्बोरेटर की स्लाइड में कटिंग कटिंग होगी तो स्लाइड होती है हमारी प्रॉपर काम नहीं करेगी, जिसकी वजह से हमारी ट्यूनिंग में फर्क पड़ेगा और हमारी गाड़ी के कार्बोरेटर में के अकॉर्डिंग कार्बोरेटर से हमारी गाड़ी के इंजन पर प्रभाव पड़ेगा और हमारी गाड़ी में पिकअप खत्म हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है चीज़ आप। <clears throat> उसके अलावा अगर ऐसा होता है स्लाइड आपकी गाड़ी कट जाती है तो स्लाइड आपको नहीं डालनी, नहीं आपको नहीं डालनी नहीं, आपको पूरा कार्बोरेटर डालना है। स्लाइड कट जाए पूरा कार्बोरेटर डालो, स्लाइड मत डालो, कोई फायदा नहीं है। कंपनी बजाज की स्लाइड बना के देती नहीं, अगर देती भी होगी तो वो कामयाब नहीं होगी, क्योंकि आपकी गाड़ी में स्लाइड जब कट जाती है तो अंदर जो होती है थ्रोटल बॉडी के अंदर, उसके अंदर घिसे हुए निशान आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी स्लाइड दोबारा खराब हो जाती है कुछ दिनों बाद। ओके, उसके अलावा एक चीज़ और, एयर स्क्रू। अगर हमारी गाड़ी में मान के चलो ये एयर स्क्रू, ये मान लो ये वाली गाड़ी का मैं कार्बोरेटर लेता हूँ, हमारा ये एयर स्क्रू, ये एयर स्क्रू है, ये जाम है, ये जाम है, ना इधर घूम रहा है ना उधर घूम रहा है। हमने गाड़ी चार पाँच महीने के लिए खड़ी कर दी थी, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी का एयर स्क्रू जाम हो गया है। अब हम गाड़ी की सर्विस करा रहे हैं, सर्विस में सबको सब कुछ दबा लिया, बस एयर स्क्रू की सेटिंग नहीं कराई, तो भी हमारी गाड़ी के अंदर पिकअप की प्रॉब्लम रहेगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ओके, अब अगर हमने सारा काम कर दिया ए टू जेड, हमने कार्बोरेटर भी ठीक कर दिया, क्लच प्लेट भी ठीक कर दी, वाल क्लियरेंस भी ठीक कर दी, पीछे का व्हील आगे का व्हील दोनों फ्री है, सब कुछ ठीक है, परफेक्ट है, सिर्फ एक दिक्कत है, हमारी गाड़ी, हमारी कुछ दिनों पहले गाड़ी धुआं दे रही होगी या सर काला धुआं दे रही होगी, और बाद में जब हमने सारा कुछ करा लिया उसके बाद हमारी गाड़ी में पिकअप नहीं आ रहा, बाकी सब ठीक है, तो उसका रीज़न होता है हमारा साइलेंसर। गाड़ी जब धुआं देती है, ऑयल खाती है, तो जो ऑयल होता है, जो हेड में ऑयल बनता है, उसका जो कचरा होता है वो सारा मिक्सचर कचरा वो सब हेड के अंदर से निकल के साइलेंसर में आता है और धीरे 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 करके साइलेंसर को चौक कर देता है, बिल्कुल ब्लॉक कर देता है, जिस वजह से हमारा पिकअप आता ही नहीं है। क्योंकि गाड़ी जब स्टार्ट होती है तो उसका जो वैक्यूम होता है बाहर की तरफ निकलता है साइलेंसर के द्वारा। अगर प्रॉपर फ्लो नहीं आएगा तो हमारी, जैसे मान लो हम कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ेंगे तो ऑक्सीजन कैसे ले लेंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ओके, तो ये चीज़ हम आपको बता दी, अगर साइलेंसर ब्लॉक होगा तो आपकी गाड़ी में दिक्कत आएगी। एक उसके अलावा एक चीज़ और, अगर गाड़ी के टायर में हवा कम होगी, आगे या पीछे किसी भी टायर में हवा कम होगी, तो हवा कम होने पर भी आपकी गाड़ी में पिकअप में दिक्कत आएगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब सारी गाड़ी आपने ओके कर दी, कार्बोरेटर भी ठीक कर दिया, हवा भी ठीक कर दी, टायर भी ठीक कर दिया, पिकअप भी ठीक कर दिया, इंजन भी ठीक कर दिया, वाल्व भी ठीक कर दिया, सब कुछ ठीक कर दिया, ए टू जेड ठीक कर दिया सब कुछ, बट आपकी गाड़ी में करंट को लेकर प्रॉब्लम आ रही है, यानी इग्निशन सिस्टम, गाड़ी में fuel system, ignition system, suspension system, engine, transmission system, ये चार सिस्टम होते हैं, तीनों सही कर दिया, सिर्फ इग्निशन सिस्टम नहीं सही किया। करंट की प्रॉब्लम आ रही है आपकी गाड़ी में, कभी करंट हल्का आ रहा है, कभी करंट ज़्यादा आ रहा है। एच टी कॉइल दो होती है पल्सर के अंदर, एक कॉइल खराब हो गई, दूसरी कॉइल खराब नहीं हुई है, तो भी आपकी गाड़ी में पिकअप आएगा ही नहीं, आएगा बहुत रो रो के आएगा, बहुत परेशान कर देगी, हो सकता है गर्म होने के बाद आपकी गाड़ी खराब हो जाए। तो एच टी कॉइल में भी दिक्कत आती है। तो ये सारी चीज़ें एक दूसरे से मिलकर बनी हुई हैं और एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। पिकअप को लेकर बता रहा हूँ मैं, प्रॉपर फ्लो चाहिए तो आपको गाड़ी को प्रॉपर तरीके से चेक करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी का पिकअप प्रॉपर आ जाएगा। ओके, तो ये हो गई हमारी कार्बोरेटर की वाली बात। अब बात करते हैं एफ जेड एफ आई की। एफ जेड गाड़ी है, एफ आई गाड़ी है, उसके बिल्कुल भी पिकअप नहीं आ रहा। आज ही गाड़ी आई थी मेरे पास एक एफ जेड एफ आई, उस गाड़ी में पिकअप नहीं था, कस्टमर ने काफ़ी जगह क्लच पे डलवाई थी। मेरे पास जब गाड़ी आई तो गाड़ी के अंदर क्लच प्लेट खराब हो चुकी थी, फूक चुकी थी। उसका रीज़न सिर्फ एक था, प्रॉपर इंजन ट्रांसमिशन सिस्टम सही तरीके से वर्क नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी में क्लच प्लेट पर लोड पड़ रहा था। अब जब क्लच प्लेट पर लोड, यार देखो एक बात बताऊँ, गाड़ी का चाहे पीछे का जब व्हील जाम होता है ना, और हमारा इंजन बिल्कुल ठीक होता है, एकदम परफेक्ट होता है, तो एक्चुअली में व्हील जाम जो होने की प्रक्रिया है ना, प्रक्रिया, उसका प्रभाव जो है वो जो हार्म करती है, वो इंजन को हार्म करती है। हमारा व्हील जाम है, हमारी गाड़ी क्लच प्लेट पर दबाव पड़ रहा है, हमारा व्हील जाम है, हमारी गाड़ी क्लच प्लेट खराब होने वाली है, हमारा व्हील जाम है, हमारी गाड़ी क्लच प्लेट खराब हो गई, हमने क्लच प्लेट डलवा ली, सबको डलवा ली, व्हील जाम से नहीं कराया, तो ये क्लच प्लेट में खर्चा आ रहा है हज़ार रुपये का, व्हील जाम हो रहा है हमारा दो हज़ार रुपये का। तो सबसे पहले हमें दो हज़ार रुपये लगाने हैं, ना कि हमें ये करना। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये नहीं कि दो हज़ार में आपकी गाड़ी का व्हील जाम फ्री हो गया, क्या पता कुछ और दिक्कत हो, क्या पता ब्रेक टाइट हो गई हो, क्या पता ब्रेक शू दिक्कत हो गई हो, तो ये चीज़ आपको चेक करनी पड़ेगी। क्लच का मतलब ये नहीं होता आपने गाड़ी में क्लच पे डलवा ली पिकअप सही हो गया। मैं ज़्यादातर लोगों के मुँह से सुनता हूँ कि भाई मैंने क्लच पे डलवा डलवा के मैं दुखी हो गया हूँ। मैंने पूछता हूँ क्यों भाई, यार मैं पिकअप से बड़ा परेशान हूँ। अरे भाई क्लच पे डलवाने से पिकअप थोड़ी ना आता है यार, बाकी और भी चीज़ें होती हैं। मैंने कई ऐसी गाड़ी करी है, मैंने मतलब क्या बताऊँ यार, क्लच पेड़े सही होती हैं, कोई और दिक्कत होती है, बाल टाइट हो जाते हैं, मतलब क्या बताऊँ, ट्यूनिंग प्रॉपर नहीं हो पाती गाड़ी लोगों से। ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें मैं आपको साथ शेयर करूँगा, आप बोलोगे भाई रहने तो कुछ मत बताओ, ऐसे बोलोगे सब पता लग गया। तो ये चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, मेरी वीडियो मैंने चार सौ पाँच सौ वीडियो डाल दी है यूट्यूब पर और सारी बाइक से रिलेटेड है, फालतू वीडियो मैं बनाता नहीं, ना मेरे पास टाइम है फालतू। तो अभी फिलहाल मैं बता रहा हूँ पिकअप को। एफ आई गाड़ी में क्या होता है, एफ आई गाड़ी में जो कार्बोरेटर की ट्यूनिंग होती है वो प्रॉपर करनी पड़ती है। मैं जैसे बता दूँ, एफ जेड एफ आई में क्या होता है, अगर आप वाल क्लियरेंस की सेटिंग सही तरीके से कर दो, क्लच की प्लेटें सही डाल दो, आगे पीछे के व्हील भी बिल्कुल ठीक कर दो और गाड़ी की सब सेटिंग कर दो, पर हमने एफ आई गाड़ी के जो थ्रोटल बॉडी होती है उसको प्रॉपर तरीके से क्लीन नहीं किया। मान लो गाड़ी पच्चीस तीस हज़ार किलोमीटर चली हुई है, काला धुआं दे रही है, तो हमको सबसे पहले उसकी कार्बोरेटर की थ्रोटल बॉडी क्लीन करनी है। डब्ल्यू डी फोर्टी से या पेट्रोल से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर रबड़ वाला जो सेंसर की जो ओरिंग होती है वो नहीं होनी चाहिए इसके अंदर, या फिर आप डीजल से कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उसके अलावा अगर आप थ्रोटल बॉडी क्लीन नहीं करना चाहते, सब कुछ ठीक है, साफ सुथरी लग रही है आपको थ्रोटल बॉडी, तो आपके जो सेंसर के जो कपलर होते हैं उसके अंदर डब्ल्यू डी फोर्टी मारना है। उसके अलावा आपको गाड़ी की थ्रोटल बॉडी के अंदर एक प्लास्टिक का स्क्रू होता है, air screw. F Z F I में प्लास्टिक का एयर स्क्रू दिया गया है, एफ जेड एफ आई में प्लास्टिक का एयर स्क्रू दिया गया है, उसकी सेटिंग करनी है। उसको अगर वो हल्का सा ज़्यादा टाइट है तो हल्का सा उसको खोल दो, आरपीएम बढ़ जाएंगे, और जब आरपीएम बढ़ जाए तो एक्सीलेटर के नीचे एक बटरफ्लाई के नीचे एक छोटा सा पेज होता है आठ नंबर का, ढाई नंबर के लंकी के साथ, उसे हल्का सा लूज कर दो, ऑटोमेटिक वहाँ से पिकअप डाउन हो जाएगा और आप वो मतलब वहाँ से एयर स्क्रू जो है आपके आरपीएम डाउन हो जाएंगे और एयर स्क्रू से आपकी गाड़ी का प्रॉपर फ्लो आ जाएगा, जिससे आपकी गाड़ी का पिकअप ठीक हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको करनी होती है, ओके। पर यहाँ एक चीज़ याद रखनी है, तीन चीज़ आपकी गाड़ी में ओके होनी चाहिए। पहला सस्पेंशन, दूसरा आपका इंजन ट्रांसमिशन, तीसरा आपका ये फ्यूल सिस्टम और चौथा इग्निशन सिस्टम। ये चारों चीज़ें ओके होनी चाहिए, चारों चीज़ों पे ही गाड़ी आपकी चलती है। ये चीज़ याद रखना, ज़िंदगी में भूलना मत। अगर आपको ये वीडियो में कुछ जानकारी मिली है तो मुझे बताना, और इस वीडियो का पार्ट टू अगर लाऊं तो मुझे बताना, काफ़ी सारी मैं जानकारी ला के देता रहता हूं, ऐसी ही और भी जानकारी आगे देता रहूँगा। अगर इस वीडियो में जानकारी मिली है तो वाकई में मिली है, कमेंट करके बताना। मैंने आपको अपने दस मिनट दिए हैं, आप अपना एक मिनट देना, सिर्फ एक मिनट, मैं समझ जाऊंगा आपको मेरे दस मिनट की कीमत पता है। तो अभी फिलहाल मैं नीचे कमेंट देखता हूं और देखता हूं आप क्या लिख रहे हो उसके अंदर, और आपको रिप्लाई करने की कोशिश करता हूं। जल्दी मैं नीचे आ रहा हूं, आप भी नीचे आइए और देखते हैं, बातें करते हैं बहुत सारी, और जल्दी फटाफट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.